अनुराग की बहनों ने सुधा की जिंदगी नरक बनाकर रख दी और आए दिन वो माँ को उससे लड़वा देती और माँ सुधा को गालियाँ देने लगती और वो चुप करके सुन लेती। एक दिन माँ बेटियों के बच्चों के लिए दिवाली के कपड़े लाई तो सुधा की बेटी ने वो पहन लिए, तो माँ ने उसे मनहूस कहकर बहुत मारा। तो सुधा ने गुस्से में माँ को मना किया तो उसने बेटियों के साथ मिलकर सुधा का गला दबाकर मार दिया और जब अनुराग घर लौटा तो माँ और बेटियों के कदमों तले से जमीन निकल गई। जब नन्ही बच्ची ने रोते हुए कहा, बाबा ये हमारे बाप का घर है, तुम कोई दहेज में नहीं लाई। वैशाली ने बड़े घमंड से कमर पर हाथ रखकर सुधा को कहा था। सुधा कहने लगी, तो जहां आप रहती है वो भी आपके पति का घर है, आप भी दहेज से लेकर नहीं लाई। ये सुनना था कि वैशाली का तो पारा ही हाई हुआ था। कहने लगी, माँ देख रही हो कैसी लंबी जबान है इस लड़की की, हमें नहीं पता था कि अनुराग भाई की शादी करते ही भाई तो पराया होगा ही, हमारे बाप का घर भी हमारे हाथों से चला जाएगा। बस माँ आज ही सौदा लगवाए इस घर का, इसे बेचे और हम तीनों बहनों का हिस्सा हमें दे ताकि इसे भी पता चले कि इसके पति की क्या औकात है, जब इसे किराए के घर में रहना पड़ेगा। अनीता देवी ने सुधा को कहा, आने दो अनुराग को, मैं उससे बात करती हूँ कि तुम्हारी पत्नी की जबान बहुत लंबी है, इसकी जबान को लगाम लगाओ। तो सुधा ने अपनी बेटी का हाथ पकड़ा और कमरे में चली गई और कमरे का दरवाज़ा भी जोर से बंद किया था। वैशाली कहने लगी, माँ देख लिया आपने कैसी बदतमीज़ है ये, शुरू से ही अगर अनुराग भाई ने लगाम डाली होती तो आज ये तीर की तरह सीधी होती, लेकिन नहीं, उन्हें तो नई नई पत्नी मिली थी, जैसे कि ये अनोखे थे जिन्हें सुंदर पत्नी मिली हो। मेरे भाई ने तो पत्नी को सर पर चढ़ाकर रख लिया। अरे हम भी तो है, मजाल है कि अपने पति के सामने या नंदों के सामने जबान खोलने की हिम्मत भी की हो। वैशाली की बात सुनकर सुधा ने दरवाज़ा खोला था। कहने लगी, अगर आप इतने ही अच्छे तरीके से अपने ससुराल में रहती हैं तो ठीक है, मैं आज ही शाम को जाती हूँ और आपकी सास से पूछ कर आती हूँ कि वैशाली दीदी को आपने क्यों इतनी खुली छूट दे रखी है कि हर तीसरे दिन यहाँ पहुँची हुई होती है। ये सुनकर वैशाली का रंग उड़ गया था, क्योंकि वो अपने ससुराल में बहुत तेज मशहूर थी और अपनी मर्जी की मालिक भी थी। सास को तो गिनती में ही नहीं गिनती थी, लेकिन यहाँ आकर ये बातें इसलिए बोलती थी ताकि उसकी भाभी ये सुनकर नंदों और सास के सामने जबान न चलाएं। आज्ञाकारी बहू बने रहे, लेकिन सुधा अच्छी तरह से जान चुकी थी। उसकी बात सुनकर वैशाली ने कहा कि खबरदार जो मेरे घर में कदम भी रखा तो, हमें तो तुम सीधे मुंह पूछती नहीं हो, हमारे ससुराल जाने की कोई ज़रूरत नहीं। सुधा कहने लगी, ये आप इसलिए कह रही है ताकि आपका पोल न खुल जाए। ये कहकर सुधा ने दरवाज़ा फिर से जोर से बंद किया था। वैशाली को बहुत गुस्सा आया, कहने लगी, तुम्हारे बाप का घर नहीं है, ये इतने जोर जोर से दरवाजे बंद कर रही हो, ये अकड़ कहीं और जाकर दिखाना। तेज आवाज से वैशाली ने कहा था। सुधा ने दरवाज़ा खोला और जोर से बंद किया। दोनों माँ बेटी गुस्से से बिफर कर रह गई। उन्हें तो लगता था कि वो सुधा पर रौब जमाएंगी और उसे नौकरानी बनाकर रखेंगी, जैसे कि अपने भाई के साथ शादी करके उन्होंने सुधा पर कोई उपकार किया हो। पहले पहल तो जब सुधा की शादी हुई तो वो चुप ही रहती थी, किसी से कुछ नहीं कहती थी, लेकिन शादी के एक हफ्ते में तीनों नंदे आकर घर बैठ गई। सुधा ने उनकी खूब सेवा की, नए नए खाने बनाकर उनके सामने रखती रही, लेकिन वो तीनों तो यूं अकड़ करके बैठ जाती है जैसे कि सुधा उनकी भाभी ना हो, कोई नौकर हो। सुधा ये क्या बनाया है, इसका टेस्ट अच्छा नहीं है, चावल ज़रा कच्चे हैं, इसमें मिर्चें बहुत तेज है। इस तरह की बातें आए दिन उसे सुनने को मिलती थी और सास का व्यवहार यूं तो ठीक रहता था, लेकिन जैसे ही उनकी तीनों बेटियां आती और मां के साथ सर जोड़कर खुसुर फुसुर शुरू कर देती तो सास की आंखें भी माथे पर चढ़ जाती। बेटियों के आते ही उनके तेवर भी बदल जाते। कहती कि किचन का क्या हाल बना रखा है तुमने, देखो मुझे साफ सफाई पसंद है, रात को जब तक बर्तन न धुलो, किचन की साफ सफाई न कर लो, तुम सो नहीं सकती। एक तो जब इसकी तीनों नंदे एक साथ आती थी तो वो परेशान होकर रह जाती थी क्योंकि काम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता था और साथ ही नंदों की फरमाइशें भी। फिर इनके बदतमीज़ बच्चे उसकी जान खा जाते थे। वो एक घंटा दोपहर को सोती थी ताकि शाम को फ्रेश उठे और तैयार होकर अपने पति के साथ भी समय गुजारे। लेकिन जैसे ही वो सारे काम निपटा कर अपने कमरे में आराम के लिए जाती तो उसकी नंदे उसके कमरे के बाहर टीवी खोलकर फुल वॉल्यूम में गाने लगाकर बैठ जाती। वो कमरे से बाहर आकर कहती कि मुझे नींद आ रही है, मुझे सोने दे। तो कहने लगती, लो हमने तुम्हें रोका है, जाकर सो जाओ, अब क्या हम टीवी भी ना देखे, अपने घर से कामकाज करके आए होती है, यहाँ हम फ्रेश होने के लिए आते हैं, टीवी देखने के लिए, खाने पीने के लिए। हम टीवी देखेंगे, तुम्हें ज़्यादा ही परेशानी है तो कानों में रुई लगा लो और सो जाओ। उनका लक्ष्य सुधा को परेशान करना होता था। पहले पहल तो वो सब कुछ देखती रही, बड़े प्यार से उन्हें कहती भी रहती कि ऐसा मत किया करे, मैं थक जाती हूँ, लेकिन उन्हें समझ ही नहीं आता था। अपनी सास की बातें भी सुधा चुपचाप सुनती आ रही थी। इसने होंठ तक सी लिए थे। रात को जब वो अनुराग से बात करती तो वो यही कहता कि देखो, मैं अगर माँ से तुम्हारी बात करूँगा तो वो यही कहेंगी कि मैं जोरू का गुलाम हूँ, मैं जानता हूँ कि मेरी बहनों का व्यवहार तुम्हारे साथ अच्छा नहीं है और ये बात भी मुझे पसंद नहीं है कि वो आए दिन मायके में आकर बैठी रहे, लेकिन जब भी मैं ये बात करता हूँ तो एक बहस शुरू हो जाती है और सब ये समझते हैं कि तुम मुझे सिखाती हो। फिर सुधा का हाथ पकड़कर कहने लगा, देखो सुधा, मैं दुकान से थका हार आता हूँ, घर आकर मैं इन सब बातों को सुनने के मूड में नहीं होता। मैं दुकान की परेशानी को देखूं, घर के खर्चों को देखूं या फिर ये घर की छोटी मोटी लड़ाइयाँ झगड़े बैठकर सुनूं। मैं तुमसे अच्छी बातें सुनना चाहता हूँ। मेरी तुमसे रिक्वेस्ट है कि ये घर की बातें मुझसे दूर रखा करो। सुधा ने भी जब सोचा तो उसे अनुराग बेकसूर लग रहा था। जाहिर सी बात है, वो बेचारा सुबह नौ बजे का गया, रात को दस, साढ़े दस बजे वापस आता था और आते ही माँ के कमरे में मिलने चला जाता तो एक घंटे से पहले उसकी माँ उसकी जान नहीं छोड़ती थी। हर रोज़ बहनें आए रहती थी जिनकी नित नई फरमाइशें होती थी।
आज पुलाव बनाना है। दूसरी कहती मटर पनीर बना लो, इतना सामान ये सब लाना। अनुराग का बजट आउट होने लगता था, लेकिन मजाल है कि इसने कभी शिकवा किया हो। इसके बाद भी उसकी माँ एक एक घंटा सुधा की बुराइयां उससे करती रहती, लेकिन आज तक कभी उसने आगे से सुधा से बात नहीं की थी। ये नहीं कहा था कि माँ ने तुम्हारी शिकायत क्यों लगाई है। अनुराग का व्यवहार सुधा के साथ बहुत अच्छा था। शादी को छह महीने गुजरे तो सुधा उम्मीद से हो गई और ये खबर उसकी तीनों नंदों को पसंद नहीं आई थी। यहाँ तक कि सास पहले तो बहुत खुश थी कि अच्छा है मेरे आंगन में भी अब बच्चों की किलकारियों की आवाज़ें आएंगी, लेकिन जैसे ही तीनों नंदों ने ये सुना तो मायके में आकर बैठ गई। माँ के साथ सिर जोड़कर बातें शुरू हो गई कि अगर ये प्रेग्नेंट हो गई है तो हमारी सेवा कौन करेगा। अरे माँ समझा करो, अनुराग तो अपने बच्चे को देखकर हमारे बच्चों को भूल जाएगा, बिल्कुल बदल जाएगा। माँ अभी इसे बच्चा नहीं होना चाहिए था। सास कहने लगी, ये तो भगवान की मर्जी है, मैं और तुम क्या कर सकते हैं। वो कहने लगी, आप उससे और भी ज़्यादा काम करवाएं। दूसरी बेटी ने राय दी कि ऐसा करे कि काम वाली हटवा दे और सफाई और कपड़े भी अपनी बहू से धुलवाए ताकि इसका बच्चा गिर जाए। अनुराग की औलाद होगी तो ना वो तुम्हें पूछेगा, ना हमें पूछेगा और ना ही हमारे बच्चों का ख्याल रखेगा। उसकी माँ कहने लगी, जब तक मैं जिंदा हूँ अनुराग ऐसा कुछ नहीं करेगा। जैसे ही अनुराग घर पर आया उसकी माँ कहने लगी कि अब ये क्या तुम्हारी पत्नी प्रेग्नेंट हो गई है तो नखरे करके कमरे में बैठी रहेंगी। उससे कहना कि हमने भी बच्चे पैदा किए हैं इसलिए बाहर आए और सारे काम ऐसे करे जैसे करती थी। वो कहने लगा, माँ आपको क्या हो गया है, इतने समय बाद भगवान ने मुझे ये खुशी दिखाई है और आपको काम की चिंता लगी हुई है। मैं तीनों बहनों से बड़ा हूँ, लेकिन मैंने अपनी शादी इन तीनों को इनके घर विदा करके फिर की। इनके बच्चों को प्यार भी किया, सब कुछ किया। अब इतने समय बाद भगवान ने मुझे ये खुशी दिखाई तो आप मेरी पत्नी का ख्याल रखने के बजाय आप कह रही है कि वो अभी भी आपकी बेटियों की सेवा करती रहे। ये सुनकर अनीता देवी चुप सी हो गई। वैशाली और शिखा कहने लगी, देख लिया माँ भाई के तेवर को, अब देखो ये कैसे अपने रंग दिखाता है। अनीता देवी को भी यही चिंता सताने लगी कि अगर बेटा ही इनके हाथ से निकल गया तो वो क्या करेगी। इसलिए जैसे ही वो काम के लिए घर से बाहर निकलता, अनीता देवी बहाने बहाने से सुधा पर शुरू हो जाती कि तुम काम ठीक से नहीं करती, बर्तन ठीक से नहीं धोती, मुझे समय पर नाश्ता नहीं देती। सुधा तो उनकी बातें सुनकर परेशान होने लगी थी। एक तो प्रेगनेंसी के कारण उसे नींद बहुत ज़्यादा आती थी, फिर बहुत जल्दी वो थक जाती थी, सांस फूलने लगती थी। ऊपर से अनुराग की माँ उसे टिकने नहीं देती थी, कहती थी ये बर्तन तुमने ठीक से नहीं धोए। उसके धुले बर्तन फिर से वो दोबारा सिंक में रख देती, कहती थी इसे दोबारा धो। कभी उसके बनाए हुए खाने में कमियां निकालने लगती, कहती कि तुमने नमक बहुत तेज कर दिया है, क्या चाहती हो मैं ये खाकर ब्लड प्रेशर की मरीज हो जाऊं, मैं मर जाऊं। एक बार तो सुधा का धैर्य जवाब दे गया। उसने कहा कि अगर आपको इतनी ही परेशानी है तो आप अपने लिए खाना खुद बना ले।
मैं तंग आ गई हूँ, मैं हर काम करती हूँ, दिन रात थक जाती हूँ, लेकिन आपके तो काम ही खत्म नहीं होते। मैं थक चुकी हूँ, मुझसे नहीं होता ये सब कुछ। ये कहकर सुधा अपने कमरे में चली गई। अनीता देवी को इतना गुस्सा आया कि उसे गालियां देने लगी। कहने लगी, तुम्हारी जबान अनुराग ने खोल रखी है, आज आने दो उसे, मैं भी उससे पूछती हूँ कि अनोखा बच्चा पैदा कर रही है इसकी पत्नी। सुधा अपने कमरे में जाकर रोने लगी। जितनी उसकी कोशिश होती थी कि उसकी सास इसके साथ अच्छी रहे, अच्छा व्यवहार करे, शिकायत का मौका ना मिले, लेकिन सब कुछ करने के बाद उसकी सास उसे ही बातें सुनाती रहती थी और जब नंदे आती तो उनकी फरमाइशें खत्म ही नहीं होती थी। आधा घंटा भी वो आराम नहीं कर सकती थी। रात को जब अनुराग वापस आया तो बहुत परेशान था और फिर उसकी माँ ने कमरे में ले जाने की भी कोशिश नहीं की, बल्कि लाउंज में ही शुरू हो गई। कहने लगी कि तुम्हारी पत्नी ने जबान बहुत लंबी हो गई है, अरे क्या अनोखा बच्चा पैदा कर रही है जो इतने नखरे दिखा रही है, मेरी बेटियों ने भी तो पैदा किए हैं और ससुराल वालों की सौ सौ बातें भी सुनी। अनुराग कहने लगा, माँ मैं थका हुआ आया हूँ, मुझे भूख लग रही है, मैं जब भी आता हूँ आप शुरू हो जाती हैं। ये कहना था कि अनीता देवी रोने लगी। कहने लगी, अच्छा है भगवान ने मुझे तुम्हारा भी असली रूप दिखा दिया, मैं ही बोझ हूँ तुम पर तो ठीक है, मैं चली जाती हूँ, ऐसा करो अपनी पत्नी के साथ मिलकर मुझे धक्के देकर घर से निकाल दो। क्या मैं तुम्हारी पत्नी के नखरे देखने के लिए यहाँ रह गई हूँ? मेरी कोई इज्जत नहीं। ये सुनकर अनुराग को बहुत गुस्सा आया था। उसने गुस्से से सुधा को बुलाया। वो कमरे से बाहर आई तो कहने लगा, तुम्हारे साथ क्या परेशानी है, तुम अब मेरी माँ के साथ जबान चलेगी। जबकि वो जानता था कि सुधा ने ऐसा कुछ नहीं किया होगा क्योंकि वो इस स्वभाव की नहीं थी, लेकिन जानता था कि उसकी माँ को भी तसल्ली नहीं आएगी। वो कहने लगी, मैंने तो इनसे कुछ नहीं कहा, उल्टा इन्होंने मुझे गालियाँ दी है। इससे पहले कि सुधा कुछ और कहती, अनीता देवी ने रोना धोना मचा दिया। कहने लगी, अब देखो मेरे मुंह पर झूठ बोल रही है, अरे मैं क्यों इसको गालियां देने लगी, अगर सुधा और भी कोई इल्ज़ाम है तो मुझ पर लगा दो, बल्कि ऐसा करो मुझे धक्के देकर घर से निकाल दो, मेरी तो कोई औकात ही नहीं है। ये सुनना था कि अनुराग ने एक जोरदार थप्पड़ सुधा के मुंह पर दे मारा। जिस बात से अब तक सुधा घबरा रही थी वही सब कुछ होना शुरू हो गया था। सबके सामने उसने सुधा को थप्पड़ तो मार दिया था, लेकिन खुद पर भी अफसोस करता हुआ अपने कमरे में चला गया। ये देखकर अनीता देवी को बहुत सुकून मिला था। अपने झूठे आंसू साफ करती हुई अपने कमरे में चली गई। फोन पर अपनी बेटियों को अपना कारनामा बताने लगी, जिसे सुनकर तीनों बेटियों के अंदर सुकून सा उतरा था। बड़ी खुश थी कि आज भाई ने भाभी पर हाथ उठाया है, उनकी यही इच्छा थी। वैशाली कहने लगी, हाय माँ, काश के मैं भी इस समय यहाँ होती, कितना मज़ा आता जब मैं अपनी आंखों के सामने सुधा की बच्ची को थप्पड़ खाते देखती। माँ हंस हंस कर एक एक बेटी को पूरा किस्सा सुना रही थी और सुधा लाउंज में बैठी सिसकियों के साथ रो रही थी। ना तो खाना अनुराग ने खाया था और ना ही सुधा ने, लेकिन आज अनीता देवी ने पेट भर कर रोटी खाए और बाकी का खाना रखकर अपने कमरे में आ गई।
बहुत खुश थी, जैसे उनके दिल की इच्छा पूरी हुई हो कि बेटा अभी भी उनके काबू में है। सुधा पूरी रात कमरे में नहीं गई और अनुराग इस इंतजार में था कि वो कमरे में आए तो उससे माफ़ी मांग ले, उसे अपनी मजबूरी बताने की कोशिश करे। लेकिन सुधा भी शायद तंग आ चुकी थी। पूरी रात उसने जागते हुए काटी थी। सुबह जब कमरे में आई तो अनुराग दुकान के लिए तैयार हो रहा था। चोरी चोरी उसे भी देख रहा था, जो कि इस समय बहुत गुस्से में थी। सुधा ने अपना बैग निकाला और अपने कपड़े रखने शुरू कर दिए, साथ साथ अपने आंसू साफ कर रही थी। अनुराग उसके पास आ गया, कहने लगा, कहाँ जा रही हो? वो कहने लगी कि मैं अपने मायके जा रही हूँ। अनुराग कहने लगा, देखो मेरी बात समझने की कोशिश करो। वो कहने लगी, क्या समझूं मैं, क्या सब समझने के लिए मैं ही रह गई हूँ? अनुराग, मैं झूठ नहीं बोल रही, आपकी माँ मुझे गंदी गंदी गालियाँ देती है, आपकी बहनें आती है तो मुझे बुरा भला कहती है। मैं इंसान हूँ, मशीन नहीं हूँ या कोई पत्थर की नहीं बनी। जब भी मैं आपसे बात करती हूँ आप मुझसे यही कहते हैं कि प्लीज़ सबकी सुन लिया करो, मेरी बहनें अच्छी नहीं हैं, लेकिन मैं मजबूर हूँ। अगर आप इतने ही मजबूर थे तो मुझसे शादी ही न करते। कम से कम पत्नी के लिए भी तो स्टैंड लेना चाहिए, बात करनी चाहिए। एक थप्पड़ की कसर रह गई थी और वो भी आपने रात को अपनी माँ के कहने पर पूरी कर दी। अब आपका हाथ खुल गया है तो मुझ पर खुलता ही चला जाएगा और मैं मार नहीं खाऊंगी। मैंने आज तक इस घर की कोई बात भी अपने मायके जाकर नहीं बताई, क्योंकि मैं उन लड़कियों में से नहीं हूँ जो ज़रा ज़रा सी बात मायके में जाकर बताए। आपकी बहनें यहाँ पर हर हफ्ते डेरा जमा कर बैठ जाती है। मेरी शादी को सात महीने हो गए, लेकिन मैं एक बार भी अपने मायके नहीं गई। सिर्फ आपके साथ गई थी, वो भी कुछ घंटों के लिए। इतना कुछ करने के बाद भी आपकी माँ को मुझसे शिकायत ही रहती है। वो कभी खुश नहीं होती और अगर खुश हो भी जाए तो आपकी बहनें आकर उनके कान भरती रहती है। मैं यहाँ नहीं रह सकती। अनुराग ने उसके दोनों हाथ पकड़े और उसे बैग पर ले जाकर बिठा दिया। कहने लगा, क्या चाहती हो? हाथ जोड़कर माफ़ी मांगू तुमसे? यार प्लीज़ मुझे समझने की कोशिश करो, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे पैसों की बहुत ज़रूरत है। मैं ये सोच रहा हूँ कि पैसों का इंतजाम कैसे करूँ और कैसे दोबारा से अपनी दुकान पर कपड़ा लाकर बेच सकूँ, क्योंकि घर का बजट आउट होता जा रहा है। खर्चे इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि मैं कमाई के साथ साथ अपनी पूंजी भी खर्च कर चुका हूँ और अब मेरी दुकान खाली होने लगी है। मेरे लिए यही बात परेशानी का कारण बनी हुई है। ऊपर से ये घर के झगड़े, तुम्हें पता है, शाम को दुकान पर वो लोग पैसे मांगने आ गए जिनसे मैंने उधार मार लिया था। पूरी मार्केट में मुझे बातें सुनकर गए हैं। जब मैं घर आया तो माँ शुरू हो गई। मैं उस समय बहुत परेशान था, समझ नहीं आ रहा था कि माँ को कैसे चुप करवाऊं, इसलिए मुझे मजबूरन तुम पर हाथ उठाना पड़ा। फिर सुधा का हाथ पकड़कर अपने मुंह पर मारने लगा। कहने लगा, ऐसा करो तुम बदला ले लो, मैंने तुम्हें एक थप्पड़ मारा है, तुम दो मार लो लेकिन मुझे छोड़कर मत जाओ। पूरे दिन की थकावट तुम्हें देखकर उतरती है। सुधा ने अपना हाथ खींचा था। कहने लगी, ये आप क्या कर रहे हैं? मैं क्यों आपको मारकर पाप की भागीदार बनूं? ठीक है, मैं नहीं जाती। आपकी माँ की बातें भी सुन लूंगी और अगर आपको पैसों की ज़रूरत है तो आप मेरे गहने बेच दें। सुधा तुरंत ही नर्म पड़ी थी। पति की परेशानी को देखकर परेशान हो गई थी। वो कहने लगा, नहीं चाहिए मुझे तुम्हारे गहने, बस तुम भगवान के लिए माँ को बर्दाश्त कर लिया करो। और मैं कोशिश करूंगा माँ को प्यार से समझाऊंगा कि मेरी तीनों बहनों को घर में आने से मना किया करें। या तो तीनों एक एक करके आए या फिर दो दो महीने बाद आया करें, क्योंकि मैं इतने खर्चे सहन नहीं कर सकता। मैं थक चुका हूँ जिम्मेदारियां निभाते निभाते। मेरे पिता के देहांत को दस साल हो गए हैं और दस साल से मैं ये सब कुछ कर रहा हूँ। तीनों बहनों की शादियां मैंने धूमधाम से कर दी और फिर जाके अपना घर बसाया और अब जब अपने घर की खुशियां देखने का समय आया है तो तीनों बहनें मेरे घर पर सवार रहती हैं। कभी ये खर्चा, कभी वो खर्चा, बताओ मैं क्या करूं? सुधा ने अनुराग से कहा कि आप चिंता ना करें, मैं आपको परेशान नहीं करूंगी। सुधा का व्यवहार फिर से अनुराग के साथ ठीक हो गया था। हालांकि अनीता देवी को बड़ी उम्मीद थी कि दोनों पति पत्नी के बीच बहुत झगड़ा होगा, लड़ाई होगी और वो तमाशा देखेगी। और ये तमाशा देखने के लिए उनकी तीनों बेटियां आई हुई थीं। लेकिन सुधा ने किसी से कुछ नहीं कहा, लेकिन खाने में दाल चावल बना लिए। वो कहने लगी, ये क्या बनाया है? तुम्हें पता है ना मेरी बेटियां आई हैं, तुमने दाल चावल बना लिए। वो कहने लगी, मेरे पति पर इस समय कर्जा है और मैं वो ही बनाऊंगी जैसी उनकी स्थिति है, जिससे वो परेशान ना हो। अगर आपको ज़्यादा परेशानी है तो आप अपनी बेटियों के लिए जो चाहे मंगवा कर खिला दे। ये सुनकर अनीता देवी चुप सी हो गई थी, क्योंकि अनुराग उन्हें भी बता चुका था कि दुकान में बहुत नुकसान हो गया है। इसलिए उन्होंने अपनी बेटियों से भी कहा कि तुम्हारा भाई बहुत परेशान है। वो कहने लगी, हम तो यहाँ पर तमाशा देखकर तालियां बजाने के लिए आई थी, लेकिन यहाँ तो कुछ नहीं हुआ, शांति ही शांति नजर आ रही है। माँ आप तो कह रही थी कि अनुराग भाई बड़े गुस्से में हैं, आज तो इन दोनों का झगड़ा होगा, लेकिन यहाँ तो कुछ नहीं हुआ। अनीता देवी कहने लगी, मुझे भी यही लगा था, लेकिन शायद सुधा ने ऐसा कोई झगड़ा किया ही नहीं। कभी कभी तो अनीता देवी भी सुधा के धैर्य को देखकर दिल ही दिल में ये सोचती थी कि उन्हें अपनी बहू के साथ ऐसा व्यवहार नहीं करना चाहिए, बल्कि प्यार से रहना चाहिए। उनके कौन से कोई तीन चार बेटे थे, एक से वो लड़ लेती तो दूसरी से ठीक से बात कर लेती। अनुराग एक ही तो था, लेकिन उनकी तीनों बेटियां ऐसा होने नहीं देती थीं। फौरन से अपनी मां को उल्टा सीधा सिखाना शुरू कर देती और सबसे ज़्यादा वैशाली आगे आगे होती थी। नौ महीने का समय भी गुजर गया था। सुधा ने एक बेटी को जन्म दिया था। अनुराग बहुत खुश था, लेकिन उसकी मां का मुंह बना हुआ था कि बेटा क्यों नहीं हुआ। बहरहाल सुधा अब इस घर के माहौल को जान चुकी थी, इसलिए परवाह नहीं करती थी। कभी कभी तो उल्टा जवाब भी दे देती थी। अपनी बेटी को उसने फूलों की तरह पाला था। समय के साथ साथ ये हुआ था कि सुधा को जवाब देने की आदत पड़ गई थी।
अब वो कुछ भी सहन नहीं करती थी, बल्कि अपनी नंदों को दो टूक जवाब देती थी। बेटी छह साल की हो गई थी। अब ये होता था कि अगर नंदों के बच्चे सुधा की बेटी निमृत को मारते या उसके साथ लड़ते तो सुधा भी आगे से उन्हें थप्पड़ मार देती और अपनी बेटी से भी कह देती कि अगर कोई तुम्हें मारे तो आगे से तुम भी मार दिया करो। इस तरह बात और आगे बढ़ जाती थी, लेकिन अब वो परवाह नहीं करती थी। उसकी सास जब भी अनुराग को शिकायत लगाती तो वो भी एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता कि अब अपनी माँ के कहने पर पत्नी पर दोबारा हाथ नहीं उठाएगा। अगर मेरी बहनों को इतनी ही परेशानी है तो कमाया करें, अपने घर में रहा करें या एक एक करके आया करें, वो इकट्ठी आती है। मेरा बजट भी आउट होता है और घर में झगड़ा अलग होता है। तीनों नंदे सोच चुकी थी कि अपनी भाभी से बदला लेंगी, इसलिए अवसर की तलाश में रहती थी। एक बार अनीता देवी अपनी तीनों बेटियों के बच्चों के लिए कपड़े लेकर आए, रो धोकर अनुराग से पैसे लिए थे। हालांकि जानती थी कि बेटे की स्थिति ऐसी नहीं है, लेकिन फिर भी रो धोकर जिद करके पैसे लिए थे। आगे दिवाली आने वाली थी और सुधा ने मना कर दिया था कि वो इस बार कपड़े नहीं सिलवाएगी, ऐसे ही दिवाली गुजार लेगी, लेकिन अपनी बेटी के लिए नए सूट जरूर लेकर आएगी। लेकिन जब अनुराग की मां ने अनुराग से पच्चीस हजार लिए कि वो अपने नवासी और नवासों के लिए दिवाली के कपड़े खरीदेगी तो अनुराग ने सुधा के आगे ही मिन्नत की थी कि इस बार निमृत के कपड़े भी रहने दो। सुधा तो चुप हो गई, लेकिन निमृत ने अपनी दादी के अलमारी से कपड़े निकाले और अपनी अलमारी में रख लिए ताकि दिवाली पर नए कपड़े पहन सके। रात को अनीता देवी जब कपड़े ढूंढने लगी तो उन्हें कुछ कपड़े नजर नहीं आए थे। बार बार पूछे जा रही थी कि कपड़े कहाँ चले गए। अगले दिन जैसे ही उनकी तीनों बेटियां रहने के लिए आई तो निमृत ने वो सूट पहन लिया। ये देखकर दादी उसे मनहूस कहने लगी और रख के थप्पड़ उसके मार दिया। बड़ी बुआ ने भी अपनी भतीजी के मुंह पर थप्पड़ मारा और सबके सामने उसके कपड़े उतार दिए। कहने लगी कि ये तुम्हारे लिए नहीं है। सुधा ने जब ये देखा तो वो चिल्लाने लगी। अपनी बेटी को उसने दूसरे कपड़े पहनाए और कहने लगी, आप मुझसे कहती, आप लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरी बच्ची पर हाथ उठाने की। लेकिन तीनों नंदे वैसे ही अवसर की तलाश में थीं। लड़ाई झगड़ा बढ़ गया। वो तीनों सुधा को घसीटते हुए कमरे के अंदर ले गई, जहां पहले से निमृत डर के मारे भाग गई थी। लड़ाई झगड़े से डरकर बैग के नीचे छुपी हुई थी। तीनों नंदों ने सुधा को जमीन पर गिराया और उसे मारने लगी, यहाँ तक कि उसका गला दबा के उसे जान से मार डाला और फिर उसे बेड पर लिटाकर ऊपर चादर ओढ़ा दी ताकि जब इनका भाई आए तो वो कहेंगी कि वो सो रही थी, हमें नहीं पता कि क्या हुआ। लेकिन जब उन्होंने देखा कि उसकी बेटी बेड के नीचे छुपी देख रही है तो उसे धमकियों देने लगी, डराने लगी कि अगर उसने जबान खोली तो वो उसे भी नहीं छोड़ेगी। रात को जब अनुराग आया, कहने लगा सुधा कहाँ है, तो वो कहने लगी पता।